Good morning all of you. Mission Institute Prayagraj के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। हम लोग हिंदी की क्लासेस ले रहे थे और हिंदी में हम लोगों ने बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट किए हैं, उनकी प्रैक्टिस हम लोगों ने देखी। आज उसी क्रम में जिस चैप्टर के हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे वो चैप्टर आपका हिंदी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और चैप्टर का नाम है आपके संधि। चैप्टर का नाम क्या है? संधि। तो हम संधि चैप्टर से रिलेटेड सभी के सभी प्रश्नों को आज हम देखेंगे। संधि के अगर बेसिक इंट्रोडक्शन की बात की जाए कि संधि का बेसिक इंट्रोडक्शन क्या होता है या संधि की डेफिनेशन क्या होती है, तो लिखिएगा वर्णों के मेल से, वर्णों के मेल से, मेल यानी मिलने, मेल से से उत्पन्न विकार, वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार, विकार, विकार संधि कहलाता है, संधि कहलाती है, संधि कहलाती है, कहलाती है। तो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को ही क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है। वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार यानी कि जो परिवर्तन, विकार का अर्थ क्या होता है? परिवर्तन, परिवर्तन, परिवर्तन। कैसे होगा परिवर्तन? ध्यान से देखिएगा। जैसे कहा जाए विद्या, विद्या धन आलय, विद्या धन आलय, अगर इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो हमारे पास जो शब्द बनेगा वो क्या बनेगा? विद्यालय। शब्द क्या मिलेगा? विद्यालय। और विद्यालय जब आप शब्द लिखेंगे तो इस आ का क्या हुआ है? लोप हो गया है। इस आ का क्या हो गया है? लोप हो गया है। और इसी को कहा जाएगा संधि शब्द। यही क्या कहलाएगा? संधि शब्द, संधि शब्द। तो संधि शब्द में जब संधि हो रही है दो शब्दों की, तो किसी एक वर्ड का लोप हो रहा है, कोई एक जो एक्सेस में वर्ड है उसका क्या हो रहा है? लोप हो रहा है। यानी इन दोनों शब्दों के योग में क्या हो रहा है? परिवर्तन हो रहा है। और इसी परिवर्तन को क्या कहा जाता है? संधि। इसी परिवर्तन को क्या कहा जाता है? संधि। तो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार को ही क्या कहा जाता है? संधि कहा जाता है। अब हम देखेंगे संधि के अगर हम प्रकार की बात करें कि संधि कितने प्रकार की होती है, तो संधि तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। तीन प्रकार की। कौन कौन से तीन प्रकार होते हैं? पहला होता है स्वर संधि, स्वर संधि, संधि। दूसरा जो प्रकार है इसे कहा जाता है व्यंजन संधि, व्यंजन संधि संधि। और जो तीसरा प्रकार है, तीसरा जो प्रकार है, इसे कहा जाता है विसर्ग संधि। इसे क्या कहा जाता है? विसर्ग संधि संधि। तो संधि कितने प्रकार की होती है? तो तीन प्रकार की। कौन कौन से? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये तीन प्रकार की क्या होती हैं? संधियाँ होती हैं। अब हम देखेंगे कि संधि से कौन कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं आपके एग्जाम में। चलिए, तो पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है, धरेश का सही संधि विच्छेद होगा। धरेश जो शब्द है इसमें कौन सा सं, इसका कौन सा संधि विच्छेद होगा? आंसर करिएगा, धरेश शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। धरेश, धरेश शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। ठीक, तो देखिए धरेश जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा? धरेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा? धरा, धरा प्लस ईश, धरा प्लस ईश मिलकर के क्या बनेगा? धरेश बनेगा, धरेश बनेगा। और इस धरेश शब्द में संधि कौन सी है? तो गुण स्वर संधि। कौन सी संधि होगी? गुण स्वर संधि, गुण स्वर संधि। पूछा जाए धरेश शब्द में कौन सी संधि है तो आपका जवाब क्या होगा? गुण स्वर संधि। और इसका विच्छेद क्या है? धरा प्लस ईश, धरा प्लस ईश, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आइए, क्या कह रहा है? सद्भावना का सही संधि विच्छेद होगा। सद्भावना जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद होगा। तो अगर हम बात करें सद्भावना की, बात अगर हम करें सद्भावना की, तो सद्भावना का जो विच्छेद होगा वो क्या हो जाएगा? सत, शत, लेकिन कौन सा हलंत वाला? शत प्लस भावना, शत प्लस भावना। और सत प्लस भावना मिलकर के शब्द क्या बनेगा? सद्भावना। और सद्भावना में अगर हम बात करें कि कौन सी कौन सी संधि है, जिसमें कौन सी संधि है? व्यंजन संधि। कौन सी संधि है? व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, संधि। तो कौन सा सही जवाब हो जाएगा आपका? ऑप्शन बी, सत प्लस भावना मिलकर के क्या बनेगा? सद्भावना बनेगा। और संधि इसमें कौन सी होगी? व्यंजन संधि। कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि, व्यंजन संधि, संधि। चलिए, हाँ, स्वल्प, स्वल्प, स्वल्प का संधि विच्छेद क्या होगा बताइएगा। जो शब्द स्वल्प है इसका संधि विच्छेद क्या होगा? किसे आप कहेंगे कि ये स्वल्प का सही संधि विच्छेद है? फटाफट से आंसर करिए। स्वल्प का सही संधि विच्छेद क्या होगा? क्या होगा?
स्वल्प का सही संधि विच्छेद क्या होगा? क्या होगा? स्वल्प का सही संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए तो स्वल्प का अगर हम संधि विच्छेद देखें तो स्वल्प का जो संधि विच्छेद होगा वो होगा सु धन अल्प। सुधन अल्प अल्प मिल करके क्या बनेगा आपका? स्वल्प बनेगा स्वल्प बनेगा। और इस स्वल्प में जो संधि होगी वो कौन सी संधि होगी? यण संधि। यण स्वर संधि। यण स्वर संधि। यण स्वर संधि। बात अगर करें इसी प्रकार से शब्द मिलेगा आपका स्वागत स्वागत। तो स्वागत का भी अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? सुधन आगत। सुधन आगत। और इसमें भी संधि कौन सी होगी? यण संधि। तो सही जवाब कौन सा होगा? ऑप्शन डी, सुधन अल्प मिलकर के क्या बनाएगा? स्वल्प बनाएगा। और संधि कौन सी होगी? यण स्वर संधि। कौन सी संधि होगी? यण स्वर संधि। महर्षि शब्द में का संधि, सही संधि विच्छेद बताइए। महर्षि जो शब्द है, इसका सही संधि विच्छेद बताना है आपको कि महर्षि शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा। तो देखिए, जब भी आपसे कहीं पर महर्षि, देवर्षि देवर्षि, राजर्षि, ठीक, ये सारे शब्द जब भी आए, यानी कि जिन शब्दों के अंत में ऋषि जुड़ा हो, वहाँ पर आप कायदे से अगर उनके संधि की बात करें तो संधि इनमें कौन सी हो जाएगी? गूढ़ स्वर संधि। कौन सी संधि हो जाएगी? गूढ़ स्वर संधि। गूढ़ स्वर संधि। और अगर विच्छेद की बात करें, महर्षि शब्द के विच्छेद की बात करें तो महर्षि शब्द का जो विच्छेद होगा वो क्या हो जाएगा? महाधन ऋषि। महाधन ऋषि मिलकर के क्या बनेगा? महर्षि बनेगा। और कौन सा आपका सही संधि विच्छेद होगा? ऑप्शन डी। ऑप्शन डी महाधन ऋषि मिलकर के क्या बनेगा? महर्षि। और संधि कौन सी होगी? गूढ़ स्वर संधि। नद्यागम। नद्यागम का सही संधि विच्छेद होगा। नद्यागम का सही संधि विच्छेद होगा। आंसर करिएगा, नद्यागम शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। नद्यागम शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। देखिए, नद्यागम के अगर हम विच्छेद की बात करें तो नद्यागम का विच्छेद क्या होगा? नदी, नदी प्लस आगम। नदी प्लस आगम मिलकर के क्या बनाएगा आपका? नद्यागम। नद्यागम बनाएगा। और नद्यागम में अगर हम संधि की बात करें तो इसमें संधि कौन सी होगी? यण स्वर संधि। यण स्वर संधि। यण स्वर संधि। संधि। यण स्वर संधि। तो सही विच्छेद इसका क्या होगा? ऑप्शन सी, नदी प्लस आगम मिलकर के क्या बनाएँगे? नद्यागम। और संधि कौन सी होगी? यण स्वर संधि। मनः प्लस अनुकूल। मनः मन प्लस अनुकूल की संधि कौन सी होगी? तो देखिए मन प्लस अनुकूल मिलकर के क्या बनेगा? मनोकूल। क्या बनेगा? मनोकूल, मनोकूल, मनोकूल। तो मनोकूल इसमें कौन सा शब्द है? मनोकूल। सारे शब्द आपके क्या हैं? आपके गलत दिए। मनोनुकूल नहीं होगा, क्या होगा? मनोकूल, मनोकूल। मनो, मन धन अनुकूल मिलकर के क्या बनेगा? मनोकूल। यहाँ पर ये एक्स्ट्रा नो जो लगा है ये गलत हो जाएगा, सही क्या हो जाएगा? मनोकूल। और इसमें संधि कौन सी होगी? तो विसर्ग संधि। कौन सी संधि होगी? विसर्ग संधि, विसर्ग संधि, विसर्ग संधि, विसर्ग संधि। ठीक, अगले क्वेश्चन पे आइए। बताइएगा इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? इत्यादि जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद क्या होगा? इत्यादि का सही संधि विच्छेद क्या होगा? मन धन अनुकूल। देखिए मन धन अनुकूल है ना, तो ये हो जाएगा मनोनुकूल, मनोनुकूल होगा। एक मिनट समझिएगा। अगर देखिए, अगर ये शब्द ऐसे होता मन, मन धन कूल, मन धन कूल, तो ये क्या हो जाता? मनोकूल, मनोकूल, कूल। लेकिन ये शब्द क्या है? मनोधन कूल हो जाता तो क्या हो जाता? मनोकूल। लेकिन शब्द क्या है? मन है धन अनुकूल, तो ये क्या हो जाएगा? मनोनुकूल, मनोनुकूल, मनोनुकूल। तो मनोनुकूल जब शब्द होगा तो सही आपका कौन सा हो जाएगा? एक मिनट रुकिए, सही आपका कौन सा हो जाएगा? सही आपका ऑप्शन ए मनोनुकूल सही हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक, चलिए। इत्यादि, इत्यादि शब्द का सही संधि विच्छेद बताइए। इत्यादि में सही संधि विच्छेद क्या है? क्या है? तो देखिए इत्यादि जो शब्द है ये कैसे मिलकर के बना? इत प्लस आदि, इति प्लस आदि, इति प्लस आदि से मिलकर के क्या बनेगा आपका? इत्यादि बनेगा। और कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन बी सही हो जाएगा। शुभेच्छा, शुभेच्छा का सही संधि विच्छेद है, बताइएगा। शुभेच्छा जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद क्या है? शुभेच्छा का सही संधि विच्छेद क्या है? क्या है? शुभेच्छा का सही संधि विच्छेद क्या है? तो अगर हम बात करें शुभेच्छा की, तो शुभेच्छा का अगर हम विच्छेद करेंगे तो क्या बनेगा? शुभ शुभ प्लस इच्छा, शुभ प्लस इच्छा मिलकर के क्या बनेगा? शुभेच्छा। और संधि इसमें कौन सी हो जाएगी? गुण संधि। संधि इसमें कौन सी हो जाएगी? गुण संधि। और कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, शुभ धन इच्छा, शुभ धन इच्छा। निम्न में से किस शब्द का संधि विच्छेद सही है? किस शब्द का संधि विच्छेद सही है बताइएगा। तपोधन बल नहीं, यशः धन दा ठीक है, व्याधन आकुल सही मतलब गलत है, महधन विद्यालय गलत है। देखिए तपोधन बल नहीं होगा, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा? यहाँ पर ये शब्द जो होगा वो क्या हो जाएगा? तपह धन बल। और तपह धन बल मिलकर के क्या बनेगा? तपोबल। क्या बनेगा? तपोबल बनेगा। ये यश धन दा ये अपने आप में क्या है? ठीक है। और यश धन दा का जो संधि शब्द होगा वो क्या होगा? यशोदा। क्या हो जाएगा? यशोदा। व्याधन आकुल नहीं होगा, वी धन आ धन कुल, कुल ये क्या होगा? व्याकुल। महा महाधन विद्यालय न होकर के क्या होगा? महाधन विद्यालय, महाधन विद्यालय, विद्यालय, महाधन विद्यालय। तो सही जवाब इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी। सही जवाब क्या हो? Option B. चलिए, शंकर शब्द का संधि विच्छेद है। शंकर जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद आपको बताना है, बताइएगा शंकर शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? शंकर शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो देखिए जो शंकर शब्द है ये जो हलंत का मैं होता है यही ऊपर जाकर के अनुस्वार बनाता है, तो इसका विच्छेद क्या होगा? समधन कर मिलकर के क्या बनेगा? शंकर। और अगर बात की जाए इसमें संधि कौन सी है तो व्यंजन संधि। कौन सी संधि होगी? व्यंजन संधि। चलिए बताइएगा, मधुधन आर्य में, में संधि कीजिए। मधुधन आर्य में कौन सी संधि होगी? तो मधुधन आर्य मिलकर के क्या बनाएगा? मधवारी बनाएगा। क्या बनाएगा? मधवारी बनाएगा। इसका सही संधि शब्द क्या होगा? मधवारी होगा। एक एक, एक एक शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। एक एक जो शब्द है इसका सही संधि विच्छेद कीजिए। तो एक धन एक मिलकर के क्या बनाएंगे? एक एक। एक धन एक मिलकर के क्या बनाएगा? एक एक बनाएगा। और इसमें अगर संधि की बात करेंगे तो एक एक में जो संधि होगा वो कौन सा होगा आपका? तो <clears throat> वृद्धि संधि। कौन सी संधि होगी? वृद्धि संधि होगी।
वृद्धि संधि होगी। एक धन एक मिलकर के क्या बनाएगा? एक एक बनाएगा। और संधि इसमें कौन सी होगी? वृद्धि संधि। देखिए दो ऑप्शन में एक धन एक दिया है तो इसमें से दोनों में से कोई एक ही सही होगा, ठीक है? एक धन एक, एक धन एक, ठीक। चलिए <clears throat> सत्यार्थी का सही संधि विच्छेद बताइए। तो सत्य, सत्य प्लस अर्थी, सत्य प्लस अर्थी ये भी मिलकर के क्या बनाएगा? सत्यार्थी। सत्य प्लस अर्थी यानी सत्य का अर्थ रखने वाला ही क्या कहलाएगा? सत्यार्थी। तो सत्य प्लस अर्थी मिलकर के क्या बनेगा? सत्यार्थी बनेगा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा। निम्न में से कौन सा संधि विच्छेद सही नहीं है? एक धन एक, री धन नी, जगत धन ईश, तपह धन वन। देखिए तपह धन वन मिलकर के क्या बनेगा आपका? तपोवन। तपह धन वन मिलकर के क्या बनेगा? तपोवन, तपोवन, ठीक। जगत धन ईश मिलकर के क्या बनेगा? जगदीश। <coughs> क्या बनेगा? जगदीश। री धन न मिलकर के क्या बनेगा? ऋण, ऋण। लेकिन एक धन एक नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा? एक धन एक, एक धन एक, एक धन एक, एक धन एक मिलकर के आपका क्या बनाएगा? एक एक बनाएगा। क्या बनाएगा? एक एक, एक एक, एक धन एक मिलकर के क्या बनाएगा? एक एक बनाएगा। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा? Option A. कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? Option A. निर्जल, निर्जल में कौन सी संधि है? तो निर्जल का अगर आप संधि विच्छेद करेंगे, संधि विच्छेद करेंगे निर्जल का तो क्या होगा? निह, <clears throat> निह धन जल, निह धन जल मिलकर के क्या बनाएगा? निर्जल। क्या बनाएगा? निर्जल, निर्जल। तो कौन सी संधि होगी इसमें? विसर्ग संधि होगी। कौन सी संधि होगी? विसर्ग संधि होगी। नेह धन जल मिलकर के क्या बनाएगा? निर्जल। और संधि कौन सी होगी? विसर्ग संधि होगी। चलिए आज की प्रैक्टिस को यहीं पर समाप्त करते हैं। थोड़ी सी तबीयत सही नहीं है ज़्यादा, और बाकी की चीज़ें हम लोग कल करेंगे, कल कंटिन्यू करेंगे। अभी इसमें आपके पंद्रह क्वेश्चन अप्रॉक्स बचे हुए हैं, तो वो सारी चीज़ें हम लोग कल देखेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।